हेलो बच्चों, आज का हमारा सवाल है ए तथा बी के त्वरण के परिमाण का अनुपात होगा। हमें दोनों के त्वरण के परिमाण का अनुपात बताना है। अब देखिए, अगर हम ए पर देखें तो तनाव की दिशा इस ये होगी और ए का त्वरण हम क्या मान सकते हैं, ए वन मान सकते हैं, ठीक है। और बी को देखा जाए, बी का त्वरण हम कितना मान सकते हैं, ए टू मान सकते हैं। और रस्सी में तनाव कितना होगा, टी ही होगा। अब बी का अगर हम मुक्त वस्तु आरेख बनाएँ तो बी पर तनाव कितना है, टी और टी टू टी, ठीक है। और बी ए टू त्वरण से उल्टी दिशा में जा रही है, ठीक है। अब ए का अगर हम मुक्त वस्तु आरेख देखें तो ए पर तनाव कितना है, टी है, और ए ए वन त्वरण से बाईं ओर जा रही है। अब हमें पता है पूरे के पूरे सिस्टम के लिए कंस्ट्रेंट इक्वेशन जो होती है, समेशन टी डॉट ए बराबर क्या होता है, ज़ीरो होता है। अब देखिए बी के लिए देखा जाए तो बी पे त्वरण लेफ्ट की तरफ है और जो हमारा तनाव है वो राइट की तरफ है, तो क्या लिख सकते हैं हम, माइनस का टू टी ए टू, ठीक है। और ए के केस में देखा जाए तो तनाव भी लेफ्ट की तरफ है और त्वरण भी लेफ्ट की तरफ है, दोनों समान दिशा में जा रहे हैं, इसलिए क्या लिख सकते हैं, टी ए वन बराबर क्या हो जाएगा, ज़ीरो। इसको उठा के इधर ले जाइए तो टी ए वन बराबर टू टी ए टू हो जाएगा, टी से टी कट गया तो ए वन बटा ए टू बराबर कितना आएगा, दो। यही हमसे पूछा था दोनों के त्वरण के परिमाण का अनुपात, तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आशा है आपको सोल्यूशन पसंद आया होगा। धन्यवाद।